इसका जो पहला श्लोक है, उद्यम करेंदिया जियो तू कमावदिया सुख पुंज। हमको अपनी प्रॉब्लम ढूंढनी होगी, उसके लिए एफर्ट करना पड़ेगा। जो लोग समझाते हैं आंखें बंद कर लो, भगवान का नाम लिए जाओ, 108 बारी माला फेर लो या इतनी लाख बारी पढ़ लो या फलाना पाठ इतनी बारी कर लो, वो ये समझा रहे हैं कि जैसे कबूतर बिल्ली को देख के आंखें बंद कर लेता है, ऐसे सारे घर की प्रॉब्लम आप पे ठीक हो जाएंगी। नहीं ठीक होएंगी। कोई भगवान जी कृपा बख्शिश ऐसे नहीं करते हैं। भगवान जी की कृपा बख्शिश है उनकी दी हुई wisdom, उनकी दी हुई सुमत, Gurmat, अक्ल। ये जो Gurmat है ना, ये जो wisdom है ना, truthful लिविंग जीवन जीने का जो फलसफा है ना, इसको कर्म, बख्शिश, ग्रेस, कृपा, नदर बोलते हैं। मेरे घर प्रॉब्लम है और मैं आंखें बंद करके बैठा रहूं, घर में आग लगी हो और हे भगवान जी मैं आपका अनन्य भक्त हूँ बचा लो, तो आप पे भगवान जी नहीं आएंगे। फायर ब्रिगेड को कॉल करनी पड़ेगी और एफर्ट्स करने पड़ेंगे। Am I right doctor Gyan ji? So हमको एफर्ट करने पड़ते हैं। उद्यम करें दिया जियो तू, अगर प्रॉब्लम हो गई है तो तेरे को एफर्ट करने होंगे। एफर्ट उस तरफ करने होंगे जो प्रॉब्लम समझ में आ गई है। प्रॉब्लम समझने के लिए आंखें खोलनी पड़ेंगी, कोई अपना ध्येय, अपना गोल बनाना होगा। उद्यम करेंदे जियो तू कमावदिया सुख पुंज। कमाना सिर्फ पैसा ही नहीं होता, अपनी हैबिट्स, अपना स्वभाव, अपना एटीट्यूड भी कमाना होता है। सो जो स्पिरिचुअल इंसान होता है ना, वो अपना एटीट्यूड कमाता है, फिक्सअप करता है। ध्यान दिया तू प्रभु मिल। ध्यान दिया का मतलब होता है राम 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 राम, अल्लाह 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 अल्लाह, वाहिगुरु वाहिगुरु, god god god, रोजरी फेरने से उसको ध्यान दिया नहीं बोलते हैं। ध्यान दिया का मतलब होता है ध्येय, अपना एक गोल बनाना और दृढ़ता के साथ, डेडिकेशन के साथ अपने गोल की तरफ पैशनेट होके काम करते जाना, उसको ध्याया बोलते हैं, ध्याना बोलते हैं, ध्याउना बोलते हैं। ध्याउना ध्येय तो बने, ध्येय होता है लक्ष्य, गोल। ध्याएं दिया तू प्रभु मिल, तेरे अंदर के god से तू मिल सकता है।
जो ध्याते नहीं है वो पहाड़ियों पे, तीर्थों पे, मस्या पूर्णमासी संक्रांत पे, सालाना और माघी वाले संक्रांत वाले दिन नहाने जाते हैं, क्योंकि कोई गोल ही नहीं है। जिसका अंदर भगवान है उसका गोल है, उसकी कोई अड़चन नहीं आ सकती, उसके रास्ते में कोई पहाड़ियाँ नहीं गिरती हैं, कोई लैंडस्लाइड्स नहीं होते हैं, कोई बस नहीं गिरती है, कोई यात्री मर नहीं जाते हैं, क्योंकि उसका डिस्टेंस ही ज़ीरो है। इधर god है, जब जी झुकाए गर्दन झुका कर देख लो। ध्यान दिया तू प्रभु मिल नानक उतरी चिंत, चिंत, चिंता, फिक्र। वी ऑल आर वरीड, हम सबको चिंता है। और पिछले सेमिनार में हमने समझा था, रामैया हूँ बारक तेरा, काहे ना खंडस अवगुण मेरा। तो मेरे अवगुण मैं दूर नहीं करता हूँ, अपने एटीट्यूड को फिक्सअप नहीं करता हूँ, जिसके कारण चिंत पवन मन परयो हमारा। कबीर जी का शब्द था, चिंत पवन मन परयो हमारा। मैं दिन रात चिंता और फिक्र में हूँ, मेरा परिवार टब्बर बिगड़ गया है, बच्चे बच्चियों की शादी से लेके घर की कमाई से लेके रिलेशनशिप में सारी गड़बड़ हो रही है। गड़बड़ हो रही है कि नहीं हो रही है? देखो आज तो पिछले ज़माने से मल्टीप्लाइड मैनी टाइम्स गड़बड़ हो गई है कि आपस में लड़े भी नहीं हुए हैं, फिर भी एक परिवार के छह बंदे सारे डाइनिंग टेबल पर बैठे हैं और सारे सेल फोन से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे से टूटे हुए हैं। एक घर में तीन कमरे हैं और तीन कमरों में दो बेटे और एक में माँ बाप रहते हैं। तीनों ने अलग अलग टीवी लगाया हुआ है, किसी से कुछ कुछ लेना देना ही नहीं है। अगर घर में बुढ़ी माँ बैठी है और बच्चे हैं और बहू है, वो अपना टीवी लगा के अपनी किट्टी पार्टी में अपने वो ब्यूटी पार्लर में गई हुई है और बच्चे अपनी स्पोर्ट्स की गेम खेल रहे हैं, दादी आवाज़ मार रही है, किसी को सुनाई नहीं दे रहा, हर कमरे में एसी चल रहा है। तो हम टूट तो गए हैं, टूट रहे हैं, हम एक दूसरे से पास में रहते हुए बिछड़ रहे हैं। दूर रहना प्रॉब्लम नहीं है, मानसिक तौर पर हम एक दूसरे से बिछड़ रहे हैं। हमको सोचना होगा ये जो चिंता बन गई है इसको कैसे करें, फिक्सअप कैसे करें ताकि हम चिंता रहत, सोए अचिंता जाग अचिंता, जहाँ कहाँ प्रभ तू वर्तनता, अचिंत वरी लेस वाला जीवन कैसे जी सके। ये तो वरी करनी है कि हमारे घर में बुजुर्ग क्यों रुल रहे हैं, ये वरी तो करनी है कि हमारे बच्चे अश्लील कपड़े क्यों पहनने लग गए हैं, आपको मालूम है कि जो स्त्री अपने बाथरूम में या ज़्यादा से ज़्यादा अपने पति के सामने बेडरूम में जो कपड़े पहनती थी, आज वो पार्टी में पहन के जाती है। एम आई राइट? ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ। ਸ਼ਰਮ ਆਂਦੀ ਹੈ? ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ आ रही है? तो सब तो ज़्यादा शर्म उसको भी आनी चाहिए जो फैशन अश्लील बनाने वाले को मार्केटिंग का सारा पैसा देकर अपना तन दुनिया को दिखाने के लिए उसका फैशन अडॉप्ट कर रही है। सो जो अडॉप्ट कर रही है ना, वो अपनी गेम में मस्त है। तो सारा हम टूट रहे हैं, सारे चारों पासे गड़बड़ हो रही है। हमने ना अभी चार दिन पहले पीतमपुरा में यू यू ब्लॉक, वहाँ के प्रबंधकों ने बड़े प्यार से हमें बुलाया, वहाँ पर एक प्रोग्राम किया। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में शब्द आया, नृप कन्या के कारण एक भया भेखधारी, कामार्थी स्वार्थी वहाँ की पैज सवारी। ये शब्द आया और मैं सुन के हैरान हूँ कि बताया ये जा रहा है, नृप होता एक राजा, राजा की बेटी के ऊपर एक आदमी कामुक हो गया, तो उसकी इच्छा थी कामी कामार्थी, और वो अपनी इच्छा के चक्कर में राजे की बेटी को हथियाना चाहता था। कामुक सेक्सुअल वृत्ति का फंसा हुआ इंसान। तो पता क्या लोग सुनाते हैं कि जी जैसे वो राजा की लड़की के चक्कर में जो बंदे ने ऐसे सोचा, भगवान जी तुमने उसकी भी डिजायर पूरी कर दी, वाह क्या बात है। धर्म स्थान पर ये बात सिखाई जा रही है कि किसी के ऊपर मोहित हो जाओ और उसके लिए भगवान जी से विनती करो तो भगवान जी प्रार्थना पूरी कर देते हैं। सही यस और नो ऐसे कर देते हैं। फिर तो ना जो सड़क पे हमारी बेटी जा रही है उसको जो उसकी इज्जत लूटने वाले हैं वो कहेंगे हमने भगवान जी का के बेनती की थी, उन्हें हमारी डिज़ायर पूरी कर दी है। ऐसे नहीं है। तो हमने शब्द को जब वहाँ विचारा तो शब्द में तब गुण कहाँ जगत गुरा जो अ, कर्म ना नासै, सिंह शरण का तजाइए जो जम्बुक ग्रासै। तो शब्द के रहाव में बोल रहे हैं कि आप शेर हैं, मैं आपकी शरण में आया हूँ, तो मेरे को गिद्दड़ गीदड़ कावर्डनेस आ गई है कि मैं अपने इस गंदे ख्याल को फाइट भी नहीं कर पा रहा।
तो जब मैं आपकी शरण में आऊं, मेरे को माइटी माइटी बनाओ, मुझे ताकत दो, ताकि मेरे को जो गलत ख्याल आते हैं ना, ईवल थॉट्स आती हैं, मैं उनको सप्रेस कर सकूं, मैं उनको छोड़ सकूं और वो फ्यूचर में मेरे ख्यालों में ना आया करें। ये शब्द का रहाव है। तो अब इस रहाव को पकड़ के जब इसको पढ़ेंगे ना, तो पता लगेगा कि दुनिया का हर इंसान राजा है, लेकिन कौन सा राजा? कावर्ड। मैं वॉरियर टाइप राजे की मत आपसे मांगता हूं। नृप होता है राजा, मेरा मन इस शरीर का राजा है। नृप कन्या के कारण है, कन्या का मतलब होता है मत, राजे की सुमत, ब्रेवनेस वाली अक्ल। एक पया पेकतारी, मैं बहुत निम्रता से आपके पास आया हूं। सो इसका मतलब हमारे घर जो बिगड़ गए हैं, इनके लिए जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए हमको नम्रता का वेश धारण करना होगा। नम्रता का वेश क्या होता है? नम्रता का वेश ये होता है कि मैं बहुत सियाना नहीं हो गया, अभी मुझे और कुछ सीखना है, मैं परफेक्ट नहीं हो गया, मुझे सीखना है। काइंडली ग्रांट मी wisdom. जहां से भी चारों तरफ से सीखा जा सकता है, पढ़े से भी, अनपढ़ से भी, गली में झाड़ू मारने वाले से लेके पखाना उठाने वाली तक सबसे सीखा जा सकता है। बच्चे से भी सीखा जा सकता है, बुजुर्ग से भी सीखा जा सकता है, ग्रेवयार्ड की तरफ देखने से भी सीखा जा सकता है, डेड बॉडी जा रही है उसको भी देख के सीखा जा सकता है, कहीं से भी सीखा जा सकता है। Be mystic. सो हम अपना गोल बना रहे हैं कि हमने सीखना है, तो ये हमारी इच्छा हो गई। हमारी डिज़ायर वो नहीं है कि कैसे एक राजे की लड़की के ऊपर मोहित होके उसको अपनाना है। हमारी इच्छा ये है कि हमारे सबका घर बिगड़ा हुआ है, हमको ऐसी स्पिरिचुअल अक्ल दो ताकि हम रिलेशनशिप को फिक्स अप कर सकें। सो हम इस, अ, सेवक की मंशा पूरी पई सतूर ते निर्मल मत लई वाला मैसेज लेंगे। आज के शब्द में आखिर में आता है जय हर सिमरन पे आता है उपाधगत कीनी। उपाध क्या होता है? तीन रोग होते हैं सुभाष जी, रजो तमो सतो, ऐसे तीन रोग होते हैं, आदि व्याधि उपाधि। सो आदि रोग होता है मन का दुख, फिक्र, चिंता। व्याधि रोग होता है किसी की तरफ से हमारे ऊपर लगाया गया दोष, कलंक, उससे मानसिक जो पीड़ा होती है। उपाधि, उपाधि होता है हमेशा झगड़ालू वृत्ति, और हम सब की झगड़ालू बिरती बन गई है। शब्द सिखा रहा है कि तू ऐसा कुछ कर, जय ਹਰਿ ਸਿਮਰਨੁ ਭਇਆ ਤਹ ਉਪਾਧਿ ਗਤੁ ਕੀਨੀ। जब सतगुरु की बात समझ में आई और उससे मैंने अपनी झगड़ालू बिरती को ठीक किया, वरना हर किसी से मेरा झगड़ा ही हो जाता है। डॉक्टर साहब याद है कि जब हमने एक बारी सेमिनार किया था तो उस सेमिनार में हमने सीखा था कि भाई किसी को थैंक्स करो, तो ऐसे ही एक दूसरे को थैंक्स करना चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए किसी का कुछ भी किया हुआ। तो पति पत्नी दोनों सेमिनार सुन गए, तो पत्नी ने सोचा कि भाई मेरा पति आएगा, मुझे चाहिए कि मैं उसके लिए प्यार से खाना बनाऊं। तो पत्नी ने प्यार से खाना बनाया और पति सुन गया था कि थैंक यू करना चाहिए, प्रेज़ करनी चाहिए। तो पति आज शाम को घर जाते हुए सोचने लगा, आज हम लड़ेंगे नहीं, आज मैं जाके प्रेज़ कर दूंगा। पत्नी सोच रही थी आज तो लड़ाई होगी नहीं, मैंने खाना प्यार से बनाया है, पति के लिए परोस के दूंगी। तो पति ने जब आके कहा आज तेरी रोटी बहुत स्वाद है, तो पत्नी बोली हाँ हाँ आज ते बोलोगे ना। बस इतनी बात में लड़ाई शुरू हो गई। जब हम छोटी छोटी बात पर चारों तरफ लड़ रहे हैं ना, इसको उपाधि, उपाधि का रोग कहते हैं, झगड़ालू बिरती। हमारी आदत है कि हम 99 किए हुए कामों को इग्नोर करके किसी एक पॉइंट पर झगड़ा शुरू करते हैं। तो इच्छा पूरक सर्व सुख दाता हर जाके वासै काम तेना। कामधेन होता है, एक कहावत बनी हुई है कि स्वर्ग में कामधेन गऊ होती है, जिसको मिल जाती है उससे जो वो मांगो मिलेगा। हमने इस दुनिया को स्वर्ग बनाना है, मरने के बाद वाले स्वर्ग की, जन्नत की, हेवन की हम बात नहीं कर रहे हैं। ये दुनिया नर्क बन रही है और हम सो कार्ड धर्मी बने हुए हैं, हम इस दुनिया को स्वर्ग बनाने की बात कर रहे हैं। तो कामधेन होती है मेरी वो वाली मत, मेरे मन की वो वाली बिरती जिसको ये समझ में आ गया है कि अगर रिलेशनशिप ठीक करने वाली अक्ल मांगो तो वो कामधेन गऊ मीन्स वो पूरी करने की सुमत भगवान जी दे देते हैं।